नमस्कार दोस्तों, आज के इस UPSC terminology सीरीज में हम एक नया टर्म सीखेंगे, Box Trading। ये Box Trading ये इम्पोर्टेंट है, काफ़ी न्यूज में था, गवर्नमेंट ने इसके खिलाफ एक्शन भी लिया है, तो इसको पढ़ना इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो इसका पहले हम mcq सॉल्व करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन Box Trading के संदर्भ में सही है? Box Trading के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं? पहला कथन है, यह बॉक्सिंग के खेल में होने वाली अवैध सट्टेबाजी है। दूसरा कथन है, यह स्टॉक एक्सचेंजों के दायरे से बाहर एक प्रकार का अनौपचारिक ट्रेडिंग है। तीसरा कथन है, इसमें प्रयुक्त लेन देन केवल नकद में होते हैं। चौथा है, भारत में Box Trading को अपराध घोषित किया गया है। चार कथन है, आपको बताना है इनमें से कौन से कथन सही हैं। हमारे पास ऑप्शन है, पहला है ऑप्शन ए है केवल एक और दो सही है, ऑप्शन बी है केवल दो और तीन, ऑप्शन सी है एक तीन और चार सही, और ऑप्शन डी है दो तीन और चार सही। अब पॉज करके अपना आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर आपको क्या लग रहा है। अगर आप इसको Box Trading को पढ़े हैं तो आप इसको सही करेंगे, नहीं पढ़े हैं तो भी आप ऐसे क्वेश्चन में गेस तो कर ही सकते हैं कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। हम इसको डिस्कस करते हैं, Box Trading क्या है। Box Trading हम पढ़ क्यों रहे हैं? क्योंकि अभी एनएसई ने, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने, भारत के नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने अपने ट्रेडर्स को एक नोटिस दिया है कि जो भी Box Trading में सम्मिलित हैं, जो भी संस्थाएँ Box Trading में सम्मिलित हैं, वो इस प्रैक्टिस को छोड़ दें, नहीं तो उन पे कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ऐसा एनएसई ने अभी एक नोटिस जारी किया था। जो भी इस गतिविधि में शामिल शामिल है तो उनसे दूर रहने के लिए कहा। ये है क्या Box Trading से पहले समझते हैं कि ये है क्या, कैसे काम करता है। इसमें व्यापारी किसी विशेष स्टॉक का भौतिक स्वामित्व लेने के स्थान पर स्टॉक की कीमतों में उतार चढ़ाव पर दांव लगाते हैं। कैसे इसको समझेंगे? जैसे आप नॉर्मली जब शेयर मार्केट में कोई भी स्टॉक खरीदते हैं, मान लेते हैं कि आप टाटा मोटर्स का या आईटीसी का आप स्टॉक खरीद रहे हैं, मान लेते हैं आप आईटीसी का स्टॉक खरीद रहे हैं, तो आईटीसी के स्टॉक के लिए जब आप, ये एक कंपनी है और ये है आप, ये है आप, है ना, तो आप इसको जब पैसा देंगे किसी कंपनी को, आप देंगे क्या मनी, तो ये रिटर्न में आपको देगा क्या स्टॉक या इसका कोई प्रपत्र देगा, स्टॉक प्रपत्र देगा, आपको एक कागज देगा कि इतना स्टॉक के आप मालिकाना हक आपका हो गया। उसे हम कहते हैं क्या भौतिक स्वामित्व। जब आप इसको मनी दें, आप इसको मनी दें कंपनी को, और कंपनी आपको उसके बदले में स्टॉक या कोई प्रपत्र दे कि इतने परसेंट की आपकी हिस्सेदारी हो गई, वो कहलाएगा भौतिक स्वामित्व। लेकिन Box Trading में क्या होता है कि जो ट्रेडर्स होते हैं, व्यापारी होते हैं, वो भौतिक स्वामित्व लेने के स्थान पर स्टॉक की कीमतों के में उतार चढ़ाव पर दांव लगाते हैं। अब इसी आईटीसी वाले एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए कि आज आईटीसी का रेट पाँच सौ रुपये है, पाँच सौ रुपये एक शेयर का है आईटीसी का रेट। अब ये क्या करते हैं कि कुछ जो बड़े ट्रेडर्स होते हैं, इसमें ट्रेडिंग लाख दो लाख में नहीं होती। इन लोग ऐसे ट्रेडिंग लगाते हैं कि जैसे 200 करोड़ की ट्रेडिंग लगा रहे हैं, 500 करोड़ की ट्रेडिंग लगा रहे हैं, मतलब कुल मिला के बड़े खिलाड़ी इसमें सम्मिलित रहते हैं। और कहाँ पे ट्रेडिंग करते हैं, ये एक तरीके की मतलब संस्थाएँ ही होती हैं, ये Box Trading संस्थाएँ होती हैं, Box Trading संस्थाएँ। ये संस्थाएँ करती क्या हैं, ये मतलब अनौपचारिक रूप से क्या करते हैं, जैसे एक पार्टी ऑर्गेनाइज की है इन लोगों ने, एक पार्टी ऑर्गेनाइज की है और इन लोगों को पता रहता है कि भाई कौन कौन है इतना पैसे वाला, तो वही पैसे वालों को ये आमंत्रित करते हैं उसमें Box Trading के खेल के लिए। अब इसमें लोग ऐसे ही, ये स्टॉक एक्सचेंज से संचालित नहीं होता, किसी भी तरीके से स्टॉक एक्सचेंज से संचालित नहीं होता, बस ये देखते हैं स्टॉक एक्सचेंज में रेट क्या चल रहा है। अब हम IT के आईटीसी के एग्जाम्पल देख रहे हैं। आईटीसी के एग्जाम्पल आज मान लेते हैं पाँच सौ रुपये है, आईटीसी का एक शेयर का रेट पाँच सौ रुपये है। अब यहाँ पे जो ट्रेडर्स हैं, जो भी यहाँ पे ट्रेडर्स हैं, तो ये क्या करते हैं, हालांकि ये अधिकतर गुजराती और मराठी लोग ही इसमें ट्रेडिंग के इसमें पार्ट ले रहे हैं। इस ये क्या करते हैं कि ये बोली लगाते हैं कि आईटीसी का स्टॉक कल पाँच सौ पचास रुपये छू जाएगा, और ये कहते हैं कि नहीं कल इसका रेट चार सौ नब्बे रुपये हो जाएगा। अब ये सिर्फ और सिर्फ एक तरीके के सट्टेबाजी में रहते हैं, इसका स्टॉक एक्सचेंज से कोई लेना देना नहीं। अगर स्टॉक एक्सचेंज के हिसाब से आईटीसी का रेट ऊपर हुआ तो ये ट्रेडर जीत गया, और अगर ये IT, ITC का रेट डाउन हुआ तो फिर ये ट्रेडर जीत गए। ऐसे बहुत सारे ट्रेडर रहते हैं, इन्हीं ट्रेडर्स को हम Box ट्रेडर्स बोलते हैं। ये अनौपचारिक होता है, इसमें कोई भी शेयर मार्केट में लिस्टेड नहीं होते हैं लोग, इनका किसी भी तरीके से भी में ये पंजीकृत भी नहीं होते हैं, इसीलिए तो इसको अपराध घोषित किया गया। तो Box Trading बहुत बड़े, जैसे हेज फंड मैनेजर्स लोग रहते हैं तो वो हज़ार करोड़ से बात करते हैं, ऐसे बॉक्स ट्रेडर भी ऐसी बात। और इसमें सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि इसमें नगद में ही लेन देन होता है, इसमें कोई अकाउंट से पैसे ट्रांसफर नहीं, तो ये यहीं सब बोरे में झोले में पैसे भर के लेके आते हैं और जब हार गए तो वहीं छोड़ के चले गए, जीत गए तो फिर लेके और चले गए अपने साथ में। तो ये है Box Trading का कॉन्सेप्ट। इसमें याद रखना है क्या कि इसमें भौतिक स्वामित्व तो नहीं लिया जाता है और भौतिक स्वामित्व लेने के स्थान पर स्टॉक की कीमतों में उतार चढ़ाव पर दांव लगाते हैं कि स्टॉक बढ़ेगा या घटेगा, स्पेकुलेशन लगाते हैं कि ये ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। इनको शेयर में हिस्सेदारी नहीं चाहिए, किसी कंपनी में हिस्सेदारी नहीं चाहिए, बस उसका कीमत बढ़ा, हमारे कहने के अनुसार बढ़ा तो हम जीत गए, हमारे कहने के अनुसार घटा तो हम हार गए, ऐसा। अब ये इसके बारे में टेक्निकल चीज़ क्या है कि ये अपराध घोषित किया गया। किसके तहत अपराध इसको घोषित किया गया है? S C R A nineteen fifty six. S C R A क्या है? ये है सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट। इसको लिख लेते हैं, सिक्योरिटी Contract regulation act, security contract regulation act, ये याद रखना है। प्रतिभूति अनुबंध विनियमन अधिनियम 1956 के तहत Box Trading को अपराध घोषित किया गया है और इसमें सजा का प्रावधान क्या है? 10 साल की कैद या 25 करोड़ का जुर्माना या फिर दोनों भी इसमें हो सकता है। Box Trading में सम्मिलित लोगों को 10 साल की कैद, 25 करोड़ का जुर्माना या ये दोनों भी हो सकता है। अब इसको बैन क्यों किया गया? क्योंकि इससे काला धन को बढ़ावा मिलता है, समानांतर अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिलता है और मनी लॉन्ड्रिंग जैसे अन्य आपराधिक गतिविधियों को भी Box Trading के थ्रू बढ़ावा मिलता है। और गवर्नमेंट को इससे क्या हानि हुई? ये तो ठीक हुआ कि आपराधिक गतिविधियां बढ़ रही हैं और इसमें गवर्नमेंट को लॉस क्या होता है कि इनको किसी भी तरीके का टैक्स नहीं मिलता गवर्नमेंट को। क्योंकि जब आप स्टॉक खरीदते हैं, किसी भी कंपनी का स्टॉक खरीदते हैं, तो आपको commodity transaction test CTT, commodity transaction tax देना पड़ता है, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स देना पड़ता है आदि। इसके जैसे टैक्स ये गवर्नमेंट को प्राप्त होते हैं। और ये लोग क्या करते हैं, ऑफलाइन मार्केट में ही पूरा काम कर लेते हैं अब अवैध रूप से, इसलिए गवर्नमेंट को टैक्स से भी हानि उठानी पड़ती है, इसलिए गवर्नमेंट ने इसको बैन करके रखा है Box Trading को। भारत में Box Trading बैन है, याद रखना। और ये पूछा जा सकता है क्योंकि शेयर मार्केट से संबंधित क्वेश्चन UPSC में पिछले तीन चार साल में जरूर पूछ रहा है और ये शेयर मार्केट से ही रिलेटेड है। तब हम अपने क्वेश्चन पे लौटते हैं। यह बॉक्सिंग के खेल से होने वाली अवैध सट्टेबाजी है, तो ये कथन गलत है, बॉक्सिंग के खेल से इसका कोई लेना देना नहीं है। दूसरा कथन है, यह स्टॉक एक्सचेंजों के दायरे से बाहर एक प्रकार का अनौपचारिक ट्रेडिंग है, तो यह कथन सही है। तीसरा है, इसमें प्रयुक्त लेन देन केवल नकद में होते हैं, ये कथन भी सही है। और भारत में Box Trading को अपराध घोषित किया गया है, ये कथन भी सही है। और इसके तहत 10 साल की कैद प्लस 25 करोड़ का जुर्माना, इनमें से एक या दोनों एक साथ भी लगाए जा सकते हैं। तो हमारा इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? दूसरा, तीसरा और चौथा सही है, तो राइट आंसर होगा option D. Option D right होगा, केवल दो, तीन और चार सही है, पहला गलत है, बॉक्सिंग के खेल में प्रयुक्त होने वाली सट्टेबाजी से इसका संबंध नहीं है।